आप देखते होंगे कि NSY विभिन सवालों पे लड़ता रहा है और छात्रों के लिए समर्पित संगठन है तो इनका ये राष्टिये कारकरम घोसित हुआ है और घोसित होने का अगर कोई औचित कहा जाए तो उसके लिए इतना सटिक है कि 2014 में जब नरेंद मोदी जी चुलाव लड़ रहे थे तो इन्ही नौजवानों से उन्होंने वादा किया था कि हम प्रतिवर्स दो कडोर लोगों को रोजगार देंगे प्रतिवर्स साथ आठ साल उनके होगे तो 16 कडोर कम से कम लोगों को रोजगार मिलना चाहिए था उसका उल्टा हुआ है कि नोटबंदी में जी एस्टी से ये कोरोना तो एक अलग प्रकोफ हुआ और इनकी आर्थिक निती जो थी आपको याद है कोरोना शुरू नहीं हुआ था उसी वक्त ये उसी वक्त ये माइनस में इनका जी डी पी था जिस देश का माइनस 23 जी डी पी हो जाए वहां के रोजगार को डिगिर लेने से क्या फाइदा है क्या उसका उचीत रह गया है तो ये पहला चरण है मैं समझता हूँ हम लोग छात रांदोलन से निकले हैं इसलिए मुझे हर दम अच्छा लगता है कि नौकरी दो या डिगिरी वापस लो अगला चरण तो मैं समझता हूँ कि इनका ही होगा कि काम दो या जेल दो या तो घंदी छोड़ो दो ये इस सिती होने वाली है क्योंकि मोदी सरकार के जुमले से देश का नौजवान का भविश सुधरने वाला नहीं है ये आज यहां का युवा पिली इस बात को समझ चुका है दिखें जैसा कि आपको पता है कि आज ये निस्वाय के द्वारा नौकरी दो या डिगिरी वापस लो कारे करम लौंच किया गया है हमारे निस्वाय के राष्ट्य अध्यक्स अधरनी नीरस कुंदन जी के दौरा दिली में ये कैमपेंड को लौंच किया गया था पुरे भादत वर्ष में ये कैम्पेण चलाए जा रहा है इने सुआ के द्वारा इसी के करम में आज जाकन में हम लोगों ने राची में एक आरे करम किया है हमारा इसका मुख्य उद्धेश है कि छात्रों को रोजगार दिलाना है जो किन सरकाय की नीती है वो छात्य विरोधी नीती है उसके विरोध में हम लोग एक एमपेल लॉंच किया है जिसमें छात्य जादा से जादा कॉलेज और उनिवर्शिटी के छात्रों को जोर कर हम 908 00850 यह हमारा नंबर है जिसमें कोई भी छात्र कहीं से भी वो इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं जैसे ही वो कॉल करेंगे उनके एक मिस्कॉल आगा उनको लिंक मिलेगा लिंक पर वो अपना सारा डीटेल्स भर लेंगे जिससे हम लोग समझ माया जाएंगे किस जिले से किस क लब दोगा थैंक यू